क्वेश्चन नंबर वन, धातु का कौन सा गुण बिना टूटे उसके आकार को बढ़ाने के लिए लाभदायक है? तो ए में है मेलिबिलिटी, बी में है कठोरता, सी में है ब्रिटलनेस और डी में है कड़ाई। तो इसका सही आंसर है A, malleability. Question number two, धातु का कौन सा गुण गलन के लिए लाभदायक होता है? तो ए में है फ्यूजिबिलिटी, बी में है विशिष्ट गुरुत्वाकर्षण, सी में है चालकता, डी में है निर्माण। तो इसका सही आंसर है A, fusibility. Question number three, धातु के गुण का नाम बताइए यदि वह चुंबक द्वारा आकर्षित होता है। तो ए में है चालकता, बी में है चुंबकीय गुण, सी में है फ्यूजिबिलिटी और डी में है विशिष्ट गुरुत्वाकर्षण। तो इसका सही आंसर है बी, चुंबकीय गुण। क्वेश्चन नंबर फोर, एक को दूसरे के ऊपर स्लाइड करते समय समायोज्य समानांतरों में स्लिप और मिसअलाइनमेंट को कैसे सुधारें? तो ए में है बोल्ट और नट असेंबली द्वारा, बी में है डॉप्टेल ग्रूव असेंबली द्वारा, सी में है संयुक्त फ्लैट और बी असेंबली द्वारा और डी में है जीभ और नाली संयोजन द्वारा। तो इसका सही आंसर है डी, जीभ और नाली संयोजन द्वारा। Question number five, slotted angle plate में दिए गए स्लॉट का उद्देश्य क्या है? तो ए में है जॉब को पकड़ने के लिए, बी में है आसान से हैंडल, सी में है वजन कम करना और डी में है बेहतर दिखावट। तो इसका सही आंसर है ए, जॉब को पकड़ने के लिए। Question number six, marking table को कास्ट आयरन से क्यों बनाया जाता है? तो ए में है स्वयं लुब्रिकेशन, बी में है अधिक कठोरता बनाए, सी में है सटीकता बनाए रखें और डी में है थर्मल विस्तार को रोकें। तो इसका सही आंसर है ए, स्वयं lubrication. Question number seven, universal surface gauge के किस भाग का उपयोग आवश्यक सही पोजीशन पर स्क्राइबर सेट करने के लिए किया जाता है? तो ए में है स्नग, बी में है गाइड पिन, सी में है रॉकर आर्म, डी में है फाइन एडजस्टमेंट स्क्रू। तो इसका सही आंसर है D, fine adjustment screw. Question number eight, इस समानांतर ब्लॉक का नाम क्या है? तो ए में है ठोस समानांतर ब्लॉक, बी में है तेनन समानांतर ब्लॉक, सी में है कोणीय समानांतर ब्लॉक और डी में है समायोज्य समानांतर ब्लॉक। तो इसका सही आंसर है डी, समायोज्य समानांतर ब्लॉक। क्वेश्चन नंबर नाइन, सतह प्लेट के नीचे भारी रिप्स उपलब्ध होने के पीछे कारण क्या है? तो ए में है प्लेट की मजबूती और कठोरता के लिए, बी में है प्लेट की दिखावट और लुक के लिए, सी में है प्लेट का वजन बढ़ाने के लिए, डी में है सतह प्लेट को संतुलित करने के लिए। तो इसका सही आंसर है ए, प्लेट की मजबूती और कठोरता के लिए। Question number ten, angle plate में रिब्स क्यों प्रदान किया जाता है? तो ए में है समतलता प्रदान करने के लिए, बी में है विकृति को रोकने के लिए, सी में चौकोरपन प्रदान करने के लिए, डी में मशीनन सतह को सपोर्ट करने के लिए। तो इसका सही आंसर है बी, विकृति को रोकने के लिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन, धातु की उस प्रॉपर्टी का नाम बताइए जो शॉक या इम्पैक्ट को सहन कर सके। तो ए में है टेंसिटी, बी में है हार्डनेस, सी में है भंगुरता, डी में है टफनेस। तो इसका सही आंसर है D, toughness. Question number twelve, निम्नलिखित में से कौन सी धातु ऊष्मा और विद्युत की सुचालक है? ए में है कच्चा लोहा, बी में है हल्का स्टील, सी में है तांबा, डी में है गाढ़ा लोहा मतलब रॉट आयरन। तो इसका सही आंसर है C, copper. Question number thirteen, power आरी में हार्ड सामग्री काटने के लिए किस टीपीआई ब्लेड का उपयोग किया जाता है? ए में है दस टीपीआई, बी में है चौदह टीपीआई, सी में है चार टीपीआई, डी में है आठ टीपीआई। तो इसका सही आंसर है बी, चौदह TPI. Question number fourteen, universal surface gauge का कौन सा हिस्सा स्क्राइबर को पकड़ता है? तो ए में है स्नग, बी में गाइड पिन, सी में रॉकर आर्म, डी में फाइन एडजस्टमेंट स्क्रू। तो इसका सही आंसर है A, snug. Question number fifteen, धातु की उस गुण का नाम बताइए जिसमें वह बिना टूटे तार में खींचा जा सकता है। ए में है डक्टिलिटी, बी में है टेनिसिटी, सी में है इलास्टिसिटी, डी में है मैलिएबिलिटी। तो इसका सही आंसर है A, ductility. Question number sixteen, क्यों सतह प्लेट तनाव मुक्त अच्छी कास्ट आयरन से बने होते हैं? तो ए में है सड़न को रोकने के लिए, बी में है टूटने से रोकने के लिए, सी में है विकृति को रोकने के लिए और डी में है थर्मल विस्तार को रोकने के लिए। तो इसका सही आंसर है सी, विकृति को रोकने के लिए। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, स्टील के वांछित गुण प्राप्त करने के लिए धातु के किस संयोजन का उपयोग किया जाता है? ए में है सिलिकॉन या मिश्रित अनु मिश्रण अनुपात, बी में है कार्बन का मिश्रण अनुपात, सी में है मैग्नीज का मिश्रण अनुपात और डी में है क्रोमियम का मिश्रण अनुपात। तो इसका सही आंसर है बी, कार्बन का मिश्रण अनुपात। Question number eighteen, grade A V block के निर्माण के लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है? तो ए में है टूल स्टील, बी में कार्बन स्टील, सी में उच्च गुणवत्ता वाला स्टील और डी में बारीक दानेदार वाला कास्ट आयरन। तो इसका सही आंसर है सी, उच्च गुणवत्ता वाला स्टील। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, टूटे बिना तन्यता बालों के प्रभाव का विरोध करने वाली धातु की प्रॉपर्टी का नाम बताएं। ए में है डक्टिलिटी, बी में है टेनेसिटी, सी में इलास्टिसिटी और डी में मैलिएबिलिटी। तो इसका सही आंसर है B, tenacity. Question number twenty, बड़े क्रॉस सेक्शन एरिया को काटने के लिए किस मेटल कटिंग सा का उपयोग किया जाता है? ए में है पावर सा, बी में है कंटूर सा, सी में सर्कुलर सा, डी में हॉरिजॉन्टल बैंड सा। तो इसका सही आंसर है सी, सर्कुलर सा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, यदि तापमान धातु की फ्यूजिबिलिटी तापमान तक पहुंच जाए तो क्या प्रभाव पड़ेगा? ए में है विशिष्ट गुरुत्व में परिवर्तन, बी में है वजन में परिवर्तन, सी में आकार में परिवर्तन, डी में दबाव में परिवर्तन। तो इसका सही आंसर है सी, आकार में परिवर्तन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, किसी पदार्थ पर लगाए गए बल को हटने के बाद उसके मूल आकार में वापस आने का कारण क्या है? तो ए में है सामग्री की प्लास्टिसिटी के कारण, बी में है सामग्री की लोच के कारण, सी में है सामग्री की कढ़ाई के कारण, डी में है सामग्री की कठोरता के कारण। तो इसका सही आंसर है बी, सामग्री की लोच के कारण। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, कौन सी MARKING MEDIA मशीन से तैयार सतह पर स्पष्ट रेखाएं प्रदान करती है? तो ए में है व्हाइट वॉश, बी में है प्रशियन ब्लू, सी में कॉपर सल्फेट, डी में सेल्यूलोज लेकर। तो इसका सही आंसर है B, Prussian blue. Question number twenty four, इस भी ब्लॉक के प्रकार की पहचान क्या है? तो ये कौन सा भी ब्लॉक है? ए में है single level single groove, B में है single level double groove, C में है डबल लेवल सिंगल ग्रूव और डी में है डबल लेवल डबल ग्रूव। तो इसका सही आंसर है C, double level single groove. Question number twenty five, यदि हेक्सा काटने के दौरान दो से कम दांते कार्य के संपर्क में आए तो क्या होगा? ए में है अधिक गर्मी उत्पन्न होगी, बी में ब्लेड में अधिक घिसाव, सी में ब्लेड का टूटना, डी में जॉब के टूट फूट। तो इसका सही आंसर है सी, ब्लेड का टूटना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, धातु की वह प्रॉपर्टी क्या है जो टूटने से पहले कोई अस्थायी विकृति की अनुमति नहीं देती है? ए में है टेनासिटी, बी में हार्डनेस, सी में भंगुरता, डी में टफनेस। तो इसका सही आंसर है सी, भंगुरता। Question number twenty seven, crane hook के निर्माण के लिए गाढ़ा लोहा का चयन करने का कारण क्या है? तो ए में है यह कड़ा होता है, बी में है इसमें दृढ़ता है, सी में वह कठिन है, डी में इसमें मशीनबिलिटी है। तो इसका सही आंसर है ये ए, यह कड़ा है मतलब टफ है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, धातु काटने की आरी का नाम क्या है? ए में है पावर आरी, बी में है क्षैतिज बैंड आरी, सी में है गोलाकार आरी, डी में है कंटूर आरी। तो इसका सही आंसर है सी, गोलाकार आरी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, कौन सी MARKING MEDIA को रफ फोर्जिंग और कास्टिंग पर लगाया जाता है? ए में है व्हाइट वॉश, बी में है पर्शियन ब्लू, सी में कॉपर सल्फेट, डी में सेल्यूलोज लेकर। तो इसका सही आंसर है A, white wash. Question number thirty, निम्नलिखित में से किस धातु का विशिष्ट गुरुत्व कम है? ए में पीतल, बी में एल्युमिनियम, सी में तांबा, डी में सीसा। तो इसका सही आंसर है B, aluminium. Question number thirty one, विभिन्न प्रोफाइल को काटने के लिए किस धातु काटने वाली सा का उपयोग किया जाता है? ए में पावर सा, बी में सर्कुलर सा, सी में कंटूर बैंड सा और डी में हॉरिजॉन्टल बैंड सा। तो इसका सही आंसर है सी, कंटूर बैंड सा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, समायोज्य समानांतर ब्लॉक का मुख्य लाभ क्या है? ए में है विभिन्न कोण निर्धारित करने के लिए, बी में है विभिन्न गहराई निर्धारित करने के लिए, सी में है विभिन्न लंबाई निर्धारित करने के लिए और डी में विभिन्न ऊंचाई निर्धारित करने के लिए। तो इसका सही आंसर है डी, विभिन्न ऊंचाई निर्धारित करने के लिए।